हलो दोस्तों स्वागते हैं आप सभी को हमारी इस YouTube चनल पर दोस्तों आज क्योडियों बताऊंगा किस तरी केसे आप अपना Facebook का पुराना ID केसे खोले हैं How to open Facebook old account तो पुरानी Facebook ID को open करने के लिए आपको Facebook के official application को open कर लेना है दो आपको नीची तरफ आजना है और logout पे क्लिक कर देना है तो जिसे आप logout पे क्लिक करोगे आपका new Facebook ID logout हो जाएगा तो पुरानी Facebook ID को open करने के लिए आपको यहाँ पर एक option देखने के मल जाता है login into another account तो आपको login into another account पे क्लिक करोगे तो जिसे आप login into another account पे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का interface आ जाएगा तो पुरानी Facebook ID को चालू करने के लिए आपको यहाँ पे एक option दिया है forget password तो आपको forget password पे क्लिक कर दना है तो जिसे आप forget password पे क्लिक करोगे कुछ इस तरह का interface आ जाएगा find your account, enter your mobile number तो यहाँ पे अपना mobile number एंटर करना है अगर आपको याद है तो यहाँ अपना mobile number एंटर कर सकती हो लेकिन दोस्तों अगर आपको mobile number याद नहीं है तो आपको यहाँ पे एक option दिया search by email instead तो आपको search by email instead पे क्लिक कर दना है तो जिसे आप इस पे क्लिक करोगे यहाँ पे option आ जाएगा find your account enter your email address अगर आपने अपना facebook id को email id से create किया था तो यहाँ पे अपना email id एंटर कर सकते हो लेकिन दोस्तों अगर आपने अपना facebook account को mobile number से create किया था तो आपको search by mobile number instead पे क्लिक कर देना है तो जिसे आप search by mobile number instead पे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरका interface आ जाएगा find your account enter your mobile number तो यहाँ पे अपना mobile number enter करना है अगर आप अपना facebook account को अपने mobile number से create किया था तो अपना mobile number दीजिएगा अगर आपने अपना facebook ID को ममी के number से create किया था या फिर पापा या फिर बैन या फिर भाई के number से create किया था तो यहाँ पे अपना ममी पापा या फिर बैन का number को enter कर देना है तो मैं आप अपना mobile number enter कर देता हूँ तो आपको different different mobile number enter करके try कर लेना है तो सबसे पहले आपको अपना country code एंटर करना है जिसे कि मैं इंडिया में रहता हूँ तो मैंने यहाँ पर एंटर कर दिया है 91 तेन आपको mobile number एंटर करना है mobile number एंटर कर दने के बाद यहाँ पर एक option दिया है find account तो आपको Find Account पे क्लिक कर देना है तो जिसी आप Find Account पे क्लिक करोगे पेज लोड़ोगा देन कुछ इस तरह का Interface आ जाएगा जिसी कि यहाँ पे आपको देश सकते हैं मेरा Facebook तो यहाँ पे आपको भहुत सारा Option देखने को मिल जाता है Get Code Link विया WhatsApp, Get Code विया Facebook Notification, Confirm विया Phone Call, Get Code All Link विया Email, Enter Password to Login, Get Code All Link विया SMS तो अगर आपने अपना Facebook Account को Mobile Number से Create किया तो आपको SMS वाला Option देखने को मिल जाएगा Send Code विया Email, तो मैं यहाँ पे Select कर लेता हूँ, Get Code All Link विया SMS तो आपको Get Code All Link विया SMS पे Select कर लेना है अगर आपने Facebook ID को Gmail से Create कर लेना है, तो आपको Send Code विया Gmail पे Select कर लेना है तो जिसे आप Get Code विया All Link विया SMS पे Select करोगे, देन आपको निची तरफ एक Option दिया है Continue, तो आपको Continue पे Click कर लेना है तो जिसे आप Continue पे Click करोगे, पे लोड़ोगा आप थोड़ा सा वेट करना है, देन कुछ इस तरफ का Interface आ जाएगा, Confirm Your Account तो यहाँ पे आपको SMS आएगा, Facebook टीम के तरफ से आपने जिसका भी Mobile Number एंटर किया था, उसी Mobile Number पे Code आएगा, जिसे कि मैंने अपना Mobile Number एंटर किया था, परसनल, तो मेरे SMS पे आ गया है, यहाँ पे Message पे आ जाता हूँ, यहाँ पे देख सकते हो, हमारा Code आ चुका है, Sigrid का, यहाँ पे देख सकते हो, 943785, तो आपको इस Code को Copy कर लेना है, Code एंटर कर देने के बाद यहाँ पे एक Option दी है, Continue, तो आपको Continue पे क्लिक कर देना है, तो जिसे आप Continue पे क्लिक करोगे, Page लोड होगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है, दिन कुछ इस्तरक एंटरफेस एगा Create a new password, तो यह बोल रहा है कि आपको नया password create कर लेना है, Sigrid का, तो मैं यहाँ पे अपना password एंटर कर देता हूँ, password create कर देने के बाद यहाँ पे एक Option दिया है, Logout of other devices, Choose this if someone else used your account, तो आपको इस पे टिक कर देना है, तो टिक करने से क्या होगा कि, अगर आपका Facebook ID किसी न या Login कर लिया होगा, तो वहाँ से आपका Facebook account logout हो जाएगा, देन आपको यहाँ पे एक Option दिया है, Continue, तो आपको Continue पे क्लिक कर देना है, तो जिसे आप Continue पे क्लिक करोगे, पेल लोड़ोगा, आप थोड़ा सा वेट करना है, बूम गाइस, सोफन दे सकते हो हमारा जो Facebook account है, पुराना वाला open हो चुका है, चालू हो चुका है, सो फेंड इसी तरीके से आप Facebook का पुराना ID को open कर सकते हो, चालू कर सकते हो, यहाँ पे मैं 3Line पे ले आता हूँ, प्रोफाइल पे, बूम गाइस, यहाँ पे upload दे सकते हो, हमारा जो Facebook का old ID recover हो चुका है, सो वेड़ी पस हो बन बोघ्टे अपके रीके हो, हो ओप हो